Maa Ki Baatein, स्वामी अरूपानन्द से वार्तालाप। माँ, मेरी सास ने देखा था कि लक्ष्मी लाहा लोगों के घर से निकल उनके धान की मड़ई की ओर से घूमकर आई थी। मेरे जेठ ने आने पर सब सुनकर कहा था, माँ, तुम जान नहीं पाई, स्वयं साक्षात लक्ष्मी आई थी। आज कोजागिरी पूर्णिमा है ना? वे ज्योतिष जानते थे, खड़िया द्वारा उन्होंने पता लगाया था। उन्हें भला भोजन की क्या आवश्यकता है? वे तो भक्त के संतोष के लिए आते हैं और भोजन करते हैं। प्रसाद को खाने से चित्त की शुद्धि होती है। अन्न ऐसे ही खाने से मन मलिन होता है। मैं, क्या ठाकुर सचमुच में खाते हैं? माँ, हाँ, क्या मैं देखती नहीं कि ठाकुर ने खाया या नहीं? ठाकुर खाने के लिए बैठते हैं तथा खाते हैं। मैं, तुम देखती हो? माँ, हाँ, मैं देखती हूँ। किसी का उन्होंने खाया और किसी की ओर दृष्टिपात मात्र किया। तुमको भी क्या सब समय सभी चीज खाना अच्छा लगता है अथवा सभी की वस्तु खा सकते हो? बस ऐसा ही समझो, जिसका जैसा भक्तिभाव होता है। भक्ति ही मुख्य वस्तु है। मैं, भक्ति कैसे होगी? अपने लड़के को भी यदि दूसरा पालता पोसता है तो वह अपनी माँ को माँ के रूप में नहीं जानता। माँ, हाँ, इसलिए तो उनकी कृपा होनी चाहिए, कृपा की पात्रता होनी चाहिए। मैं, कृपा में यह पात्र अपात्र क्यों? कृपा तो सबके लिए समान रूप से है। माँ, नदी के तट पर बैठकर पुकारना पड़ता है, समय होने पर वे पार करेंगे। मैं, समय पर तो सभी होता है, उसमें उनकी कृपा की कौन सी बात है? माँ, तो क्या मछली पकड़ने के लिए बंसी डालकर बैठना नहीं पड़ता? मैं, जब वे अपने ही व्यक्ति हैं तो फिर बैठने की आवश्यकता क्यों है? माँ, हाँ, यह ठीक है, असमय में भी ऐसा होता है। आजकल लोग असमय में भी आम कटहल पैदा कर रहे हैं। भादों के महीने में भी कितना आम हो रहा है। मैं, हम लोगों की दौड़ क्या यहीं तक है कि जिसने जो चाहा उसको वहां दे, बस विदा दे दी, या फिर यह भी कि उन्हें बिल्कुल अपना बनाकर पाया जा सकता है। वे मेरे अपने हैं या नहीं?
माँ, हाँ, वे अपने हैं, उनसे सदा सर्वदा का संबंध है। वे सभी के अपने हैं। जैसा भाव होगा वैसा ही लाभ होगा। मैं, भाव तो स्वप्न जैसा है, जैसा विचार किया जाता है वैसा ही बाद में स्वप्न में दिखता है। माँ, स्वप्न ही तो है, संसार ही स्वप्नवत है। यह जागृत अवस्था भी एक स्वप्न है। मैं, नहीं, यह इतना स्वप्न नहीं है, नहीं तो यह क्षण भर में नष्ट हो जाता। यह तो अनेक जन्मों से बना हुआ है। माँ, भले हो, पर यह स्वप्न छोड़ और कुछ नहीं। यह जो तुमने रात में स्वप्न देखा, अब वह नहीं है। वास्तव में पिछली रात मैंने एक आश्चर्यजनक स्वप्न देखा था। किसान ने स्वप्न देखा था कि वह राजा हुआ है, आठ लड़कों का बाप हुआ है। स्वप्न टूटने पर वह बोला था, उन आठ लड़कों के लिए रोऊं अथवा इस एक लड़के के लिए? इस तरह तर्क करने के बाद अंत में मैंने कहा, माँ, यह जो सब मैंने कहा उसके लिए मुझे कोई चिंता नहीं है। मैं जानना चाहता हूँ कि मेरे अपने कोई है या नहीं। माँ, है क्यों नहीं, अवश्य है। मैं, ठीक कहती हो? माँ, हाँ। मैं, यदि वे मेरे अपने हैं तो उनका दर्शन पाने के लिए उन्हें पुकारना क्यों होगा? जो अपना है वह तो नहीं पुकारने से भी दर्शन देगा। माँ बाप जैसा करते हैं वे भी क्या वैसा कर रहे हैं? माँ, अवश्य कर रहे हैं बेटे, वे ही माँ बाप हुए हैं, वे ही माँ बाप के रूप से पालन करते हैं, वे ही देखभाल करते हैं। नहीं तो तुम कहाँ थे और कहाँ आ गए? उन लोगों ने लालन पालन किया और अंत में देखा कि यह अपना नहीं है। जैसे कौवे के घोंसले में क्या कोयल नहीं पलती? मैं ठीक ठीक अपने जन को पाऊंगा या नहीं? माँ, पाओगे पाओगे, तुम सब पाओगे। जो सोचते हो वह सब मिलेगा। स्वामी जी ने पाया था या नहीं? स्वामी जी ने जिस प्रकार पाया था तुम वैसा ही पाओगे। मैं, माँ, देखना जिससे तुम्हारे प्रति भय संकोच न रहे। माँ, नहीं, संकोच की क्या बात है, मैंने ही तो मछली पकड़ी है। मैं, तब तो ठीक है, हम लोग आनंद मनाएंगे। माँ, हाँ ज़रूर। एक साचा बनाता है, उससे बहुत सा गढ़ लिया जाता है।
मैं, तुम्हारे बनाने से ही हम लोगों का होगा, तुम हमें छोड़कर नहीं जा सकोगी। माँ, हाँ बेटे, मेरे करने से ही तुम लोगों का होगा।